हेलो दोस्तों, HINDI KI BINDI चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं uphesc assistant professor के रिजल्ट को लेके। तो जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि uphesc का रिजल्ट जो है हमारे सामने आ चुका है, लेकिन रिजल्ट के जारी होते ही विद्यार्थियों के सामने कई सारी समस्याएँ जो है सामने आ रही है। तो इसलिए मुझे इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाना पड़ा है ताकि मैं इसके माध्यम से आप सभी को समझा सकूँ। तो देखिए, जैसे कि रोल नंबर जो है वो दस डिजिट का है, लेकिन यहाँ जो है सबके सामने यहाँ आप देख सकते हैं ये रोल नंबर जो है केवल नाइन डिजिट का ही यहाँ पे शो हो रहा है। तो अब जो है विद्यार्थी ये कन्फ्यूज़न में आ गए हैं कि हम अपना रोल नंबर कैसे चेक करें। हाँ, तो ये जो है वो नाइन डिजिट का है, तो यहाँ वो कन्फ्यूज़न आ रही है अभ्यर्थियों के सामने कि हम अपना रोल नंबर कैसे चेक करें और कैसे पता करें ये सही है या नहीं है। कई लोग इसको फ़र्ज़ी रिज़ल्ट भी बता रहे हैं। तो आप सभी को बता दूँ कि ये एकदम सही है, ये सही रिज़ल्ट आप सभी के सामने आया है, एकदम ओरिजिनल रिज़ल्ट है, कोई फेक नहीं है। और रिज़ल्ट कैसे चेक करें, तो मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ। जैसे यहाँ पे नाइन डिजिट का रोल नंबर हमारे सामने है, तो यहाँ मैं आपको एक रोल नंबर सर्च करके दिखा देती हूँ। जैसे कि अब ये रोल नंबर हमारे सामने है, तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये रोल नंबर यहाँ पे आ गया है। अब इसका अंतिम डिजिट जो है एट, वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा, बाकी सारे डिजिट जो है यहाँ पे शो कर रहे हैं। लेकिन अगर इस एट के बदले मैं यहाँ पे कुछ और लिख दूँ, जैसे मैंने सेवन लिख दिया, तो यहाँ पर रिज़ल्ट जो है वो शो नहीं होगा। तो ऐसे ही करके आपको, या फिर अगर यहाँ पे मैं कुछ और भी नंबर अगर चेंज कर दूँ, नाइन लिख दूँ, तो यहाँ पे आप देखिए कि जो रिज़ल्ट है वो शो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे जैसे ही आप पूरा अपना रोल नंबर डालते हैं, आपको आपका अपना रोल नंबर दिख जाएगा कि आपका नाम इस लिस्ट में है कि नहीं है। तो आप इस तरीके से जो है अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं कि इस लिस्ट में आपका रोल नंबर है कि नहीं। और अगर आपका रोल नंबर इस लिस्ट में आता है ऐसे पूरा डालने के बाद, तो समझिए कि आपका एग्ज़ाम जो है वो क्लियर हो चुका है। तो अब आप बहुत ही आसानी तरीके से इसको समझ गए होंगे कि आप अपना रिज़ल्ट जो है कैसे देख सकते हैं, कैसे चेक कर सकते हैं, और आपकी कन्फ्यूज़न भी है जो है वो दूर हो गई होगी। यही उम्मीद है कि इस वीडियो के माध्यम से जो आपको कन्फ्यूज़न हो रही थी रिज़ल्ट को लेके कि कैसे चेक किया जाए, वो भी दूर हो गई होगी। तो फिर भी अगर कोई समस्या हो इस विषय को लेके तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल से जुड़े रहिए। तो दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।